भारत में तीन ही शाही दशेरे के आयोजन सैक्डों सालों से सबसे ज़ादा चर्चित और प्रिसिध हैं वो हैं कुल्लू, ग्वालियर और मैसूर ग्वालियर में इसकी शुरुवात लगभग 200 साल पहले सिंधिया राज परिवार ने की थी और भले ही राज तंद्र चला गया हो लेकिन सिंधिया परिवार आज भी अपनी परंपरा को उसी शाही अंदाज में मनाता चला आ रहा है वालियर में केंद्री मंत्री जोतरादित सिंधिया ने दशेरा को अपने रास्सी अंदाज में मनाया. मांड्रिय की माता मंदिर के पास बने दशेरा मैधान में रास्चाही परमपरा के अनुरूप शमी पूजन कर 300 साल पुरानी परमपरा को निभाया. इस दोरान सिंधिया रियासत के अन्य मराठा सरदार भी पारंपरिक वेशबूशा में शमी पूजन के सकारिक्रम में शामिल हुए शमी पूजन से पहले सिंधिया ने सभी मराठा सरदारों और वहां मौझूद भारती जन्ता पार्टी के नेताओं से मुलाकात कर उन्हें दशेरे की शुबकामनाई दी दशेरा के शुब अफसर पर वालियर के वासियों को मद्यपदेश के वासियों को दिल के गहराई हो बहुत बहुत शुबकामनाई दशेरा हम सब के लिए वो महत्वपून दिवस है जो इस बात का प्रमान है कि बुराई के उपर सच्चाई की जीत होते है और असत्या के उपर सत्या की जीत होते है इसी पर्व के हर एक अनूठे शन को हम अपने जीवन में अपनाएं उच्मूली और सिधान्त तोंके आधार पर अपना जीवन का ग्यापन करें यही सीख भगवान राम से हमें मिलती है इस अफसर पर सभी को बहुत बहुत शुबकामनाई गौलियर में सिंधिया राजवन्ष की इस थापना के साथ ही यह परंपरा रही है कि दशेरी की शाम सिंधिया राजवन्ष के महराजा पारंपर एक तौर पर अपनी राजसी पोशाक में शमी पूजन करते आए है अब ये परंपरा गौलिया रियासत के महाराज केंद्रिय मंत्री जोतरादित सिंधिया निभा रहे हैं इस दौरान उनके साथ युवराज महान आर्यमन सिंधिया भी शाही पोशाक में नज़र आए वो भी अपने पिता के साथ दशेरे के उपलक्ष में आयोजित शमी पूजन में शामिल हुए इससे पहले सुबह के वक्त केंद्रिय मंत्री सिंधिया ने महाराज बाड़े पर गोर्खी इस्ते देवगर में अपने कुल देवताओं का आश्रिवात लिया था और पूजा अर्चना कर शष्ट्र पूजन किया था सिंधिया राजगराने की नौभी पीडी का नेत्र तो कर रहे है जो तरादिति सिंधिया परंपरागत वेशभूशा में शमी पूज़त इस्तल पर पहुँचते हैं लोगों से मिलने के बाद शमी वरक्ष की पूजा की जाती है इसके बाद म्यान से तलवार निकाल कर जैसे ही शमी वरक्ष को लगाते हैं हजारों की तादाद में मौजूद लोग पत्तिया लूटने के लिए तूट परते हैं लोग पत्तियों को सूने के प्रतीक के रूप में ले जाते हैं। सिंधिया परिवार के मराठा सरदारों के मताबिक दशेरे पर शमी पूजन की परंपरा सदियो पुरानी है। उस वक्त महराजा अपने लाओ लशकर और सरदारों के साथ महल से निकलते थे। सवारी गोर्खी पहुचती थी, यहां देव दर्शन के बाद यहां शश्त्रों की पूजा होती थी। दुफेर्था के सिलसिला चलता था, महराज आते वक्त बग्गी पर सवार रहते थे। लोटते समय हाती के होदे पर बैट कर जाते थे। शाम को शमी ब्रक्ष की पूजा के बाद महराज गोर्खी में देव दर्शन के लिए जाते थे। वही परंपरा आज भी जा रही है।